अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आज जो हम वीडियो करेंगे, जो हम लेक्चर लेंगे वो है मॉडल एक्सप्लेनेशंस फॉर प्रैक्टिस। ठीक है, आपको मैंने पहले भी multi reference to context explanation and critical appreciation ये बताया है, मैंने एक्सप्लेन किया है अच्छे से। उस एक्सप्लेनेशन और इस एक्सप्लेनेशन में बस आपने स्टैंजाज जो है ना वो थोड़े से डिफरेंट हो गए, ठीक है। बाकी रेफरेंस बिल्कुल सेम है, कॉन्टेक्स्ट बिल्कुल सेम है, थोड़ा सा बस ऊपर नीचे करना, कॉन्टेक्स्ट भी, क्योंकि जो पहली शुरू की सब लाइंस हैं वो बिल्कुल सेम है, उसमें आप बिल्कुल भी रद्दोबदल ना करें। और आ, थोड़ा सा और अगर एक्सप्लेन करना होगा तो उसमें चंद लाइन और ऐड कर दें आपको लगे। फिर आगे आगे एक्सप्लेनेशन, क्योंकि एक्सप्लेनेशन तो अब स्टांजाज के मुताबिक ही होती है ना, कोई भी स्टांजा आता है आप उसके मुताबिक एक्सप्लेन करते हैं। अगर चंद लाइंस ये हों, of man's first disobedience and the fruit of that forbidden tree whose mortal taste brought death into the world and all our woe with loss of Eden till one greater man restore us. ठीक है, अब इसकी एक्सप्लेनेशन इसकी लाइंस के मुताबिक हुए हैं। अब आप एक्सप्लेनेशन में चंद लाइंस तो पहले लिख देंगे कि चलें क्या क्या मिल्टन ने बताया है बुक में, थीम क्या है मिल्टन का। उसके बाद आपको एक्सप्लेनेशन ही करनी पड़ेगी स्टांजा की, जो स्टांजा के मुताबिक होगी। उसमें आप ये भी लिख सकते हैं कि ये in these lines Milton makes no known his subject and elaborates the scope of great epic on the fall of man. ठीक है, इन लाइंस में मिल्टन क्या बताता है कि बहुत वाइड और ग्रेटर ग्रेटर ग्रेटेस्ट एक्सप्लेनेशन के साथ मिल्टन फॉल ऑफ मैन बताता है। ठीक है, फिर मैंस की मैन की फर्स्ट डिसोबीडियंस बताता है और फिर वो टेस्टेड जो फ्रूट ऑफ नॉलेज जो एडम ने टेस्ट कर लिया था, ईव ने टेस्ट कर लिया था है। इस तरह करके आपने एक्सप्लेनेशन करनी है। और क्रिटिकल एप्रिसिएशन भी सेम ही है, वो भी चंद लाइंस हैं, आप थोड़ा सा ऊपर नीचे करेंगे, चंद लाइंस और ऐड कर लेंगे तो ये क्रिटिकल एप्रिसिएशन भी बिल्कुल सेम होगी। ठीक है, कोई इसमें और कोई मज़ीद बात नहीं होगी। अब हम देख लेंगे, जैसे हमने पहले तो देखा ना कि ऑफ मैंस फर्स्ट डिसोबीडियंस, इनमें थोड़ा सा डिफरेंस आएगा कि कैसे डिसोबीडियंस हुई थी मैन की, क्या क्या किया आपने। वहाँ पे एडम और ईव का भी बताना है कि उन्होंने आ, कैसे loss of Eden mark the sorrows of Adam and Eve, कि उनकी गम के दिन शुरू हो गए थे कब से, जब उन्होंने, जब से उन्होंने वो नॉलेज ऑफ फ्रूट खाया था। ठीक है, कैसे फिर उन्होंने सफ़र किया, कैसे वो अब क्राइस्ट के आने तक इंतज़ार करेंगे और फिर वो आ, आगे जाएंगे। ठीक है, कैसे फिर वो उनको वो वापस जन्नत में जाएंगे। अब आ जाती हैं, अब हम और लाइन्स देख लेते हैं ताकि आप हो जाए। Illuminate what is how, what is low raise and support that to higher height of this great argument I may assert eternal providence and justify the ways of God to. अब ये देखिए, ये लाइंस बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। पहले की जो लाइंस थी उसमें थीम ये था कि आपने एक्सप्लेन करना था मैन की फर्स्ट डिसोबीडियंस, फिर उन्होंने फॉरबिडन ट्री का जो फ्रूट खाया था, फिर वो उसका मॉर्टल टेस्ट, और फिर उसके बाद वो डेथ, वो वर्ल्ड में आ गए जहाँ उनको अब डेथ फेस करनी पड़ेगी, और फिर वो एडन मतलब कि जन्नत को गंवाने के बाद बाद ये जाएंगे अपनी जन्नत में। उसके बाद अब हम देखें नेक्स्ट सेकंड लाइंस हैं, मज़ीद और लाइंस अगर पोएम की देखें तो उनमें अब डिफरेंट है। अब यहाँ पे अब पोएट क्या कह रहा है, वो कह रहा है In these lines the poet invokes the aid of the divine spirit of help him. To help him the flight of his thoughts, the poet illustrates his intentions and homelessness, humbleness in front of God as he says that his wit is short to write about such mighty matters. Mighty matters. So he wishes guidance and special providence to explain the matters and manners of divinity. अब देखें इन लाइंस में हमने वो तो डिसोबीडियंस का सारा था, अब हमने यहाँ पे एक्सप्लेन करना है कि क्या हुआ था, कैसे किस वजह से मिल्टन ने ये पोएम लिखी और कैसे वो कहता है कि मैं तो इस टॉपिक को, इस बड़े से टॉपिक को छेड़ भी नहीं सकता, ये इतना है, लेकिन मैं जस्टिफाई कर लेता हूँ कि खुदा खुदा की तरफ इंसान के रास्ते को, कि कैसे इंसान खुदा की तरफ वापस जा सकता है। ठीक है, फिर आगे अब लाइंस मज़ीद आ जाती हैं, कुछ और लाइंस देख लेते हैं। What though the field be lost, all is not lost, the unconquerable will and study of revenge, immortal hate and courage never to submit or yield. अब ये लाइंस बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। यहाँ पहले तो इंसान की बात करता है कि वो फर्स्ट डिसोबीडियंस, फिर उसके बाद वो बताता है कि वो जस्टिफाई करता है ways to ways of God to man. अब इन लाइंस में ये मुख्तलिफ, बिल्कुल मुख्तलिफ है, क्योंकि देखिए रेफरेंस, कॉन्टेक्स्ट और क्रिटिकल एप्रिसिएशन ये तो सेम हो सकती हैं, ठीक है, इनके लिए आपको इतना ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। चंद लाइंस हैं, आप उनको याद कर लें, उनको समझ लें, कॉन्सेप्ट जहन में रख लें, वो आपको समझ आ जाएगी। लेकिन थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन में आपको लाइंस के डिफरेंस होने की वजह से सेम लाइंस नहीं लिख सकते। एक्सप्लेनेशन में एक्सप्लेनेशन उस स्टांजे के मुताबिक ही करनी पड़ती है, शेर की तशरीह उसके मुताबिक ही करनी पड़ती है जो शेर आता है। अब यहाँ पे उसने देखें एलेबरेट किया है Milton's great courage against the dictator of his time, कि सैटन ने कैसे अपने एंजल्स को कर किया, हेल्प किया कि आप किस तरह से, ये फर्स्ट स्पीच थी सैटन की अपने एंजल्स के साथ, अपने साथियों के साथ, और कैसे उसने ब्रेवरी के साथ ये काम किया और कैसे उसने रिवेंज का उसको तरगीब दिलाई लोगों, अपने साथियों को, और कैसे उसने हेट उजागर किया खुदा के ख़िलाफ़ और इंसान के ख़िलाफ़ अपने साथियों के साथ, बेलज़बब और ये सारे के सारे। अब पे this speech is also shows Milton's great courage, जो आप इंपॉर्टेंट लाइन आप लिख सकते हैं वो ये है, this speech is also shows Milton great courage against the dictators of his time. कि एक तो रहा है कि आप बता रहे हैं शैतान का अपने साथियों को स्पीच करना, ठीक है, पहली स्पीच जो थी उसकी। अब यहाँ पर मिल्टन्स मिल्टन के अपने दौर में भी वो ने उसने कुछ सी कुछ बर्दाश्त किया, डिक्टेटर के ख़िलाफ़ अपनी स्पीच का वे बता रहा है कि वो भी कैसे एक्सप्लेन कर दिया करता था। The mouthpiece just signifies that Milton was ready to fight with tyrants of ever and ever, and it is quite clear poetry is alive and performing to its services to entire human race. कि वो मिल्टन का अपना स्टाइल भी आपने लेना है कि मिल्टन का बैकग्राउंड भी थोड़ा सा लिखना पड़ेगा, वो भी कोई आपने कोई उसके सारी चीज़ें नहीं बता देनी, बस उसका उसने ये किस तना वे में ये पोइम लिखी, किस वे में ये लाइंस लिखी, बस एक लाइन में एक्सप्लेन कर दें कि जैसे यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ये बताया गया है कि कैसे उसने अपने डिक्टेटर्स, वक्त के डिक्टेटर्स डिक्टेटर्स के ख़िलाफ़ कैसे उसने अपने वक्त के डिक्टेटर्स के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई और अपना मौक़िफ़ बयान किया। तो इसी तरह जो सैटन है वो भी अपने फरिश्त जो एंजल्स हैं उनको साथ लेकर खुदा के ख़िलाफ़ जंग का आगाज़ कर देता है और सैटन बहुत ब्रेवरी के साथ ये करता है। फिर उसके बाद वो अपनी शील्ड भी दिखाता है कि वो उसकी शील्ड बताई जा दिखाई जाती है कि वो किस तरह एक उसके लिए सिंबल है शील्ड एक हमारे लिए। इस सिंबल को भी पेपर में डिस्कस किया जाएगा, कहीं ना कहीं पेपर में शॉर्ट क्वेश्चन में ये वाला सिंबल भी आएगा, तो आपने इस सिंबल को भी जहन में रखना है। बताता है सैटन अपने कि वो इस चीज़ पे बिलीव करता है, करेज पे बिलीव करता है कि आप डंगन में भी हों, डंजन में भी हों, लेकिन आपका माइंड बहुत अच्छा काम करना चाहिए, क्योंकि आप कि आप एक प्रोफाउंडेस्ट हेल में भी हो ना तो भी आपका माइंड एक जैसे एक जन्नत में रहने का इंसान होता है ना, उस तरह काम करना चाहिए। ये शैतान अपने साथियों को कहता है, जन्नत में हो तो चाहे जहन्नुम में हो, वो कि आप जन्नत में हो या जहन्नुम में, आपको ना स्लेवरी नहीं बर्दाश्त करनी। आप हेवन में स्लेवरी बर्दाश्त करने से बेहतर है कि आप जो हेल में है ना वो आप लीडरशिप कर लें। शैतान जो सैटन है ना वो आपका माइंड चेंज करता है, वो अपने साथियों के माइंड पे फोकस करता है, वो अपने साथियों के माइंड को इनकरेज करता है। डिस्टिंक्शंस बिटवीन थिंग्स कि ये कोई मैटर है सोचने का। Worst thing like hell can become bearable when one is satisfied with his conscience satisfied with his new dwelling, and even, even, even for him hell is like heaven. ठीक है, मैंने आपको पहले बताया कि आपका जगह मैटर नहीं करती, आपकी सोच मैटर करती है। उसके बाद अगली लाइन्स हम देख लेते हैं कुछ और। To reign is worth ambition thou in the hell, better to reign in the hell than serve in heaven. अब सैटन यहाँ पे मज़ीद अपने साथियों को मज़ीद प्रोवोक करता है, प्रोवोक करता है कि slavery is not better thing to work with whether one is rewarded with the heaven so too. It is clear through this word Milton was a fan of liberty. कि ये जो सैटन है ना वो इस बात पे बिलीव करता था कि वो, अ, जन्नत में, जन्नत के आला बागों में ग़ुलामी करे, बल्कि वो इस बात पे बिलीव करता है कि मैं जहन्नुम में भी लीडर बनकर रह सकता हूँ, मैं उस, उस ग़ुलामी से बेहतर है मैं जहन्नुम में लीडर बनकर रह लूँ। ठीक है, अब आ जाएंगी lines next. To works in close design by fraud or guile, what force affected not, not that he no less. At length from us may find who overcomes, by force hath overcome but half his foe. ठीक है, अब यहाँ पे सैटन क्या कहता है? Satan as a full size demagogue, a mighty mouthed lather who believed in his own abilities. Satan का यहाँ पे ना, अ, मुशा बताया गया है कि वो किस तरह बड़ा सारा सैटन है और वो किस तरह अपने साथियों को प्रोवोक कर रहा है। ये उसकी फिफ्थ स्पीच चल रही है और वो प्रपोज कर रहा है अपनी, अ, बैटल के, बैटल प्रोग्राम और बैटल को।
और वो बहुत ही चालाकी से कह रहा है, it is very cunning of him so as to he declares that it is not what they would work cynically against their foe, कि अपने दुश्मन के लिए अपने दुश्मन को देखो, ये मत देखो कि तुम क्या कर रहे हो, तुम कहाँ पर हो। Focus on your foe. God will therefore realize that he overcome he who overcomes his enemy by force overcome his but partly. वो उसको खुदा को एहसास दिलाने की कोशिश कर रहा है यहाँ पे सैटन पोएम में, ठीक है। अब आगे हम देख लेते हैं कुछ और lines. His ponderous shield, ethereal temper, massy large and round behind him cast. ये लाइंस है कुछ, इसके भी वही एक्सप्लेनेशंस हैं कि यहाँ जो, अ, सैटन्स हैं वो कंपैरिजन कर रहा है गलीलियो की टेलीस्कोप से, और वो कहता है कि वो ह्यूज साइज़ है उसके पास और वेपन, ये सारा उस, उस वक्त का बता रहा है कि वो The comparison of Saturn's shield to the moon as seen through Galileo's telescope once again suggests the huge size not only the weapon but also of the figure which holds it. कि आपके पास जो उसके पास छड़ी थी वो गलीलियो टेलीस्कोप जितनी थी, वो कहता है वो मैटर नहीं करती कि आपके हाथों में क्या है, मैटर करता है आपका, अ, वेपन मैटर नहीं करता, मैटर आपका माइंड करता है कि वो किस तरह का माइंड है, आप एक लीडर हैं कि नहीं। तो वो जहन्नुम में भी लीडर बन के दिख-
सैटन यहाँ अपने साथियों को मोटिवेट करता है, वो मोटिवेशन पे ये करता है कि आपको सेटिस्फाई होना चाहिए, आप फ़र्क रखें ज़हन, अच्छे ज़हन का और बुरे ज़हन का। ये सैटन अपने साथियों को कहता है।
एक्लस के भी डिस्क्रिप्शन करती है। मज़ीद हम कुछ लाइंस देख लेंगे उसमें, आ, और कुछ ये सैटन डिक्लेयर करता है कि वो कैसे रेजोल्यूशन रखता है। फिर नाइन, नाइन नंबर में है कि आप कैसे जो सैटन है वो सेंसिबल है और वो कहानियाँ बताता है और वो एंजेलिक ब्राइटनेस है। इसकी पिक्चर्स मैं आपको शो कर दूँगी और इस उसकी एक्सप्लेनेशन में भी यही है कि thus Satan would feel frustrated in his evil designs and would earn the wrath of punishment of God. Thou man lost.
करने वाले को भी के लिए हम्बल है, लेकिन वो जो ईगोइस्ट और जो प्राउड करने वाला है ना, उसके लिए पनिशमेंट है, ये कहता है मिल्टन। उसके बाद ये थी Paradise Lost की कुछ एक्सप्लेनेशन। तो आपने जो एक्सप्लेनेशन करनी है वो स्टैंजा के मुताबिक करनी है, ठीक है। ये हैं चंद लाइंस। अब हम कुछ मैं इंपॉर्टेंट लाइंस शेयर कर दूंगी नेक्स्ट वीडियो में कि जो कौन सी इंपॉर्टेंट लाइंस है पूरी पोएम्स में, पोएम में से, वो आप तैयार कर लीजिएगा। इस आपकी एक्सप्लेनेशन भी हो जाएगी और आपको पूरी पोएम को भी नहीं पढ़ना पड़ेगा। आप चंद लाइंस पढ़ लेंगे ना Book 1 की, की चंद लाइंस मैं आपको शेयर करूँगी, टेन टू फिफ्टीन लाइंस होंगी, फिफ्टीन टू ट्वेंटी, उन लाइंस को आप प्रिपेयर कर लेंगे तो वो आप इंशाल्लाह क्लियर कर लेंगे आपको, ठीक है। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।